Hello friends, welcome back to my channel. तो आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं मालपुए, जो खाने में बेहद टेस्टी लगते हैं और इसे आप सोमवार के व्रत में भी खा सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बहुत सॉफ्ट बनते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाया है हमने इनको। मैंने ये एक कप मैदा ली है, आप किसी से भी नाप सकते हैं, आप कटोरी भी ले सकते हैं। और इसमें आधा कप सूजी डाली है और ये ली है मैंने एक कप चाय, आप दही भी ले सकते हैं। और इनको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने जो चाय ली थी वो सारी ख़त्म हो चुकी है। अब हम ले लेंगे एक कप पानी और उससे डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने घोल तैयार कर लिया और एक कप में से बस ये थोड़ा सा पानी, चौथाई कप पानी बच गया है। और ये देखिए बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो कुछ ऐसी होनी चाहिए, इस तरीके से। और अब इसको एक से डेढ़ घंटे रेस्ट के लिए छोड़ दें, क्योंकि जितना फूलेगा उतनी ही अच्छी पुए बनेंगे हमारे। तो इधर बना लेते हैं हम चाशनी। मैंने यहाँ एक कप चीनी ली है और इसमें एक कप ही पानी डाल दूँगी। मुझे इसे जब तक चलाना है जब तक कि ये चीनी घुल ना जाए, वरना चीनी नीचे तले में चिपक के जल जाएगी। चीनी अच्छे से घुल चुकी है। इसको हमें बस चार से पाँच मिनट तक पकाना है। ज़्यादा कड़क हमको चाशनी नहीं चाहिए, तार वाली चाशनी हमको नहीं चाहिए, बस हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए। तो चलिए इसको पकने देते हैं। तो तीन से चार मिनट इसको हो चुके हैं पकते हुए। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, हमारी जो चाशनी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देखिए इसमें कोई तार नहीं बन रहा है, लेकिन चिपचिपी है ये।
तो चलिए इसको ठंडा होने देते हैं। और हमारे बैटर को भी एक डेढ़ घंटा हो चुका है, तो अब पुए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई में रिफाइंड आप ज़्यादा ना डालें, थोड़ा ही डालें, क्योंकि जितनी कम रिफाइंड होती है उतने अच्छे ये हमारे पुए सिकते हैं। तो बैटर को पुए बनाने से पहले थोड़ा सा फेंट लें। जितनी देर आप इसको फुला सकते हैं, एक से डेढ़ घंटे या दो घंटे, आप उतना फुलाएं, क्योंकि जितना ये फूलता है उतने ही अच्छे हमारे पुए बनते हैं। इसको हल्के हाथ से इस तरीके से किसी करछी से या पौनी से करते रहिए ताकि ये चिपके ना और नीचे से जले ना, अच्छे से सिक जाए। और आप देखिएगा बहुत ही अच्छे से फूल जाएंगे ये। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती, तो आप कभी भी बनाकर खाइए। अब होली आने वाली है, होली पर बनाइए। तो एक और डाल देते हैं इसमें हम। और ये देखिए दोस्तों कितने अच्छे से फूल गए हैं, ये देखिए आप देख पा रहे होंगे। और इसी तरीके से इनको हम अच्छे से गोल्डन सेक लेते हैं। ये लीजिए friends, जो हमारे पुए थे वो अच्छे से सिक चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फूले हैं ये। और अब इनको फटाफट से हम चाशनी में डाल दें। आप जैसे ही सेक कर निकालें इन्हें तुरंत डाल दें, क्योंकि जितनी गर्म पुए हम चाशनी में डालेंगे वो उतने ही सॉफ्ट रहेंगे। जितनी हमने ये चाशनी बनाई है इसमें आठ दस पुए आसानी से बन जाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारे सारे पुए बनकर तैयार हैं और मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने सॉफ्ट हैं ये। ये देखिए, और जितने ये देखने में अच्छे लग रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगते हैं। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।
ज़्यादा टाइम नहीं लगता इनको बनाने में, बस आप मैदे को थोड़ी देर गला के रख दें और जितना आप गलाएंगे उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। तो कैसी लगी दोस्तों आपको मेरी वीडियो? वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।